आज हम बात करेंगे English grammar के बहुती अच्छे topic parts of speech की जिस तरीके से speech का मतलब आप सभी को पता है कि हमारे बोलने वाली है हमारी भाशा शाहली को speech का जाता है और हमारी भाशा के मतलब कि हमारी speech के कुछ parts होते हैं ठीक है तो हम बात करेंगे कि parts of speech होती क्या है तो देखिए words are divided into different groups according to the functions in which they stand in a sentence the different groups are called parts of speech तो देखिए हमारी जो parts of speech है वो कई सारे parts में बटी हुई होती है ठीक है न जैसे सरी किसे देखने सा को पता चल रहाएगी जो speech है वो कई सारे parts में बटी हुई होती है और ये eight types के होते हैं ठीक है ये eight types के part of speech होते हैं तो first में हम बात करते हैं noun की पहला जो part इसका होता है वो noun होता है second part इसका pronoun होता है third part verb और fourth part adverb, fifth part adjective, sixth part preposition, seventh part conjunction और last eighth part interjection तो जिस तरीके से आप देख सकते हैं उसके जो eight types होते हैं तो उसमें noun, pronoun, verb, adverb, adjective, preposition, conjunction और interjection तो इन eight parts से मिलकर हमारी parts of speech बनती है सबसे पहले हम बात करेंगे noun की कि आखर part of speech में सबसे पहले part noun का क्या काम होता है तो जिस तरीके से आप शुरू से एक define पढ़ते हुए आ रहे हो noun की कि noun का मतलब क्या होता है noun is a word that indicates person, place and things तो आप जानते हो वो सभी noun कहलाती है noun माने क्या बोलते हैं इसको इंदी में हम संग्या बोलते हैं noun से हम संग्या बोलते हैं और ये noun जो शब्द है ये कहां से आया है ठीक है ना तो ये आया है comes from a latin word एक latin word जो की है नोमन जो की क्या है नोमन नोमन का मतलब क्या होता है इसका means होता है name मतलब की नाम किसी भी चीज का नाम उसको हम noun बोलते हैं किसी person का नाम हो किसी place का नाम हो किसी thing का नाम हो उसे हम noun बोलते हैं तो जो noun है वो latin word नोमन से बना हुआ है और नोमन का मतलब क्या होता है नाम जिससे की noun बना हुआ है अब आपको पता चल गया हो, नाउन किसको बोलते हैं, ठीक है, तो नाउन बोलते हैं, किसी व्यक्ति के नाम को, किसी वस्तु के नाम को, किसी जहे के नाम को, नाउन बोलते हैं, ठीक है, लेटन वर्ड से आया हुआ है, नोमन से निकला, नोमन लेटन वर्ड से बना हुआ है, इसका मठलब नेम होता है अब नाउन को यदि हम बात करें तो नाउन भी five startups में बटा हुआ होता है नाउन भी कितने types में बटा हुआ होता है five न हीव तापस में प्टाव हुआ होता है पहला होता है प्रॉपर नाउन सेकंड होता है कॉमन नाउन थर्ड होता है क्लेक्टिव नाउन फूर्थ होता है material noun और फिफ्थ होता है abstract noun ठीक है तो noun के five types होते हैं proper noun, common noun, collective noun, material noun और abstract noun ठीक है तो हम सबसे पहले अब आप से बात करेंगे कि ये जो five types हैं इनका मतलब क्या होता है ठीक है तो इसके मतलब के लिए आज हमने आपको starting में स्रिफ part of speech बताईए कितने type की होती है उसके बाद में हमने आपको noun बताया है ठीक है ना? noun के जो types होते हैं five जो कि आपके सामें लिखे हुए हैं ठीक है अब इनको भी हम define करेंगे प्रॉपर नाउन क्या होता है, common noun क्या होता है, collective noun क्या होता है, material noun, abstract noun ठीक है? तो इसके लिए आपको अपनी एक जो English grammar की जो copy है उसमें आपको जो ये नाउन्स हैं जोनके type से वो maintain करके रखने हैं हम अगली वीडियो में आपको इन नाउन्स को समझाना शुरू कर देंगे